Homemade almond milk, pure, delicious and so easy to make. So let's get started. बादाम में पानी डालकर इनको ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दीजिए। भीगे हुए बादाम का छिलका बहुत आसानी से निकल जाता है। छिलके सहित भी आप इसको ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन उससे Almond Milk थोड़ा ब्राउनिश हो जाता है। भीगे हुए बादाम को डालिए मिक्सिंग जार में, साथ में पानी और अच्छा सा ग्राइंड कर लीजिए। घर पे बना हुआ Almond Milk आप अपनी पसंद से उसकी थिकनेस बना सकते हैं। बाजार से खरीदे हुए मिल्क में प्रेजर्वेटिव होता है और वो सिंथेटिक टेस्ट करता है। Pure, hygienic and delicious almond milk बनकर बिल्कुल तैयार है। बनाइए इससे स्मूदीज, डेजर्ट और हाँ, चाय तो इसकी कमाल की बनती है। कांच की बोतल में डालकर इसको फ्रिज में रख लीजिए and just enjoy this milk. Thank you for watching.